ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों के निगमीकरण को लेकर कर्मचारी आर पार के मूड में आ गए हैं। सेना के लिए गोला बारूद और हथियार बनाने वाली देश भर के 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों के करीब तिरासी हजार कर्मचारी एक महीने की हड़ताल पर चले गए हैं। केंद्र ने हाल ही में इन फैक्ट्रियों के निगमीकरण का प्रस्ताव पास किया है। कर्मचारी इस फैसले का विरोध कर रहे हैं। कर्मचारियों का आरोप है कि सरकार एक तरफ सेना को मजबूत करने के दावे कर रही है और दूसरी तरफ सुरक्षा संस्थानों को निजी हाथों में सौंपने की साजिश रची जा रही है। रक्षा उत्पादन सचिव अजय कुमार और भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ के बीच सोमवार को भी बैठक हुई, लेकिन बात नहीं बन पाई। इस मीटिंग का इंटक और सीटू ने बॉयकॉट किया। दूसरी बैठक बुधवार को होने की उम्मीद है। इससे पहले यूनियनों के महासचिवों ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को पत्र भी लिखा था, जिसमें कहा गया था कि निगमीकरण से बयासी हजार कर्मचारियों का भविष्य प्रभावित होगा। चवालीस हजार कर्मचारियों को तो जनवरी 2004 के बाद ही नौकरी मिली है। इन सभी कर्मचारियों ने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बड़ी अपेक्षाओं के साथ ज्वाइन की। इनका Pension का अधिकार पहले ही लिया जा चुका है। निगमीकरण के फैसले से कर्मचारियों को भविष्य की चिंता सता रही है। सरकार निगमीकरण के अपने फैसले को वापस ले। इस फैक्ट्री में तेईस हजार कर्मचारी हैं। हड़ताली कर्मचारियों का कहना है कि सरकार का यह फैसला देश की सुरक्षा के लिए घातक है। अगर निगमीकरण का फैसला अमल में लाया गया तो अकेले जबलपुर में ही लाखों कर्मचारियों के सामने रोजी रोटी का संकट हो जाएगा। सवाल ये है कि यदि एक महीने तक ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों में काम नहीं हुआ तो देश की सैन्य ताकत पर क्या असर पड़ेगा? क्या इसे लेकर सरकार गंभीर है? इससे भी बड़ा सवाल ये है कि आखिर सरकार को इन फैक्ट्रियों के निगमीकरण की जरूरत क्यों पड़ रही है? Bureau report, Swaraj express.